नमस्कार, संतुलित न्यूस में आपका स्वागत है, मुंबज से महरा जाईरानी, इस वक्त हम बैंडरा पूर्व, बिकेशी भारत नगर में उपस्तित है, अंचन पे उपस्तित मौजूद लोगों ने यहां पे तमाम जो प्रक्रिया है, शाष्की प्रक्रिया है, उसको जो बैनर के उपर फोकस करके आपको दिखाना चाते, हमारा घर, हमारा हगदलालों से सावधान, 72 को रोड का प्रोजेक्ट और गरीबों को 7,20,000 में बेगर करने की स्कीम जो है, शाष्ण प्रशाष्ण द्वारा चलाई जा रहे है, शाष्ण प्रशाष्ण से मांग है, कि उन के साथ अन्याय हो रहा है, पिछले 30 वर्शों से यहां पर रह रहे है, रहवासियों के साथ किस तरह से पुलिस, प्रशाष्ण और एड्मिनिस्टिशन डिपार्टमेंट जो है, मिलके अत्याचार कर रहा है, उनको आपने अधिकार, मूल अधिकार और घरों से वंचित कर है, यह तमाम जानकारी लेने के लिए यहां पर हम उपस्थित हुए है, हम यहां पर जो अंशन कर रहे हैं, उन लोगों से कुछ बात करना चाहते है, संतुलिक न्यूस में आपका स्वागत है, यहां पर उपस्थित जो यहां के रहवासी है, जो अंशन पर बैठे है, प्र वेलफेर सुसाइटी का चैर्मेन हूँ, और जैसे के मुझे यह बुलना था कि हमारे बारत तारीक को हम लोगों को बताया गया था कि महारा का सर्वे आने वाला है, हमारे लोगों को बताया कि महारा का सर्वे आने वाला है, और महारा का सर्वे आते साथ ही उनके साथ में ब कि कई साइं कि लोग के पाउस पीटर साइन करा देते हैं और कम लोगों को एधाने के बाद लूगर बिय्क आने के लिए और लोग बिलते कि कुछ हीनिAY कि कि यह किसी को कपी दी गई ह Base ज Strategy लोग को पढ़ने के लिया तो दो पंडय 커न को सब्रयल के सार्वे को हाय кино है हमार्ञा के साथ में बिल्डर रहाया थे हैं जोक जाया। और उसी साथ में दौक्ड्री में 200 पुलीस आती है और चार बस खड़ी होती है हर गेट पर के कस ब्लॉक करते हैं और लोग उसके अरेस्मेंट में लोगों को पढ़ने नहीं दे रहे हैं बोलते कि सिर्फ सिगनीचर करो यह माड़ा का सर्वे और लोग तो अनपढ़े जब पढ़ने नहीं दो गए आप कुछ दोगे नहीं कॉपी नहीं किया और उसमें सवाल नहीं किया कि 31 December तक आप किसी भी तरह का हमारे विरुद्ध एक्शन नहीं ले सकते हैं हमने उनसे IDP पूछा हमने उनसे सब सवाल करें लेकिन वो कोई कीज का हमको जवाब नहीं दे रहे हैं किसी चीज का जवाब में सबसे पहली बत नहीं है और यह टोटल पूरा हमारे पारेंस्मेंट हो रहा है तो हम यहीं मांग करके बैटे कि यहां पे बैटे वाद की कहीं बीजा रहे हैं मदद के लिए तो हमको कहीं से मदद नहीं मिल रही है हमको बेटे वाद तीसरा दीन हो गया तीसरा दीन से हमारे लोग बीमार हो रहे हैं एम्बॉलंस तक की सुईधा नहीं है और इसमें हमको पुलीस हरिस्मेंट करती है कि आप लोग यहां से उठो तो आप लोगों पर केस बनेगा तो अगर हमारे घर की लड़ाई के लिए लड में सीपी को सीपी ऑफिस में और वीकेसी पुलीस में सब जगा दे चुगा लेकिन हमको कहीं से भी कुछ अभी तक मदद नहीं मिलिए तो आफिर में यही रस्ता अपना है तो अगर वह लोग डाउन में हमको घर खाली करा देंगे तो हम फिर उसके बाद किसके पाच जाए तो हम अगर लोग डाउन में अभी उसी उसी धरिमान में अगर उनके दवाव में आके अगर यही चलता रहा तो हम जब तक तो घर खाली हो जाएगा हमारा तो हम कहा जाए तो हमारी तो यही है कि जो भी अगर कानून के डायरे में हम चाहते है जो कानून के जो हमारे गवर जिसका नाम ABIL company है हम उससे मिलना चाहते हैं हमें इन जो भी यहां पे काम कर रहे हैं इस वग उनके पास ना ही कोई डॉक्यमेंट्स है जो शो करते हैं वो बिल्डर है और ना ही कोई प्रूफ है कि वो बिल्डर है तो हमारी मांग यही है कि हमें यहीं यहीं ट्रांसिस कैम चाहिए और हमें घर के बदले यहीं घर चाहिए हमें कोई पैसा नहीं चाहिए हमें घर के बदले घर चाहिए यहीं हम हमारे temporary transit camp हो और हमें हमारा जो बिल्डर है अविनाज भोचले उसके सामने बैठके मीटिंग हो ताकि हमारी जो आवाम है उन सब को देखे और ताकि उनको भरोसा हो कि बिल्डर ओरिजिनल बिल्डर हमारा है यह जो दलाल है बीच में हम उन दलालों को हटाना चाहते हैं इस करुणा काल में हम लोगों को घर से बेघर किया जा रहा है हम उधे टाकरे जिससे अपील करते हैं कि हम लोगों को सपोर्ट करें और हम लोगों को घर से बेघर ना होने दे क्योंकि हम लोग अभी इस वक्त बहुत परेशान है सर आप से अपील कर रहे हम सब मिलकर कि हमारी मदद करें, हमारी हेल्प करें और हमारे लिए आगे बढ़े। तो उस विदिन हमारे साथ आइसा होता है, कि जाते हैं टेबल पर बढ़ता है तो सीधा पटेली और भाई तेरे आंग में इखाली खुन नहीं है, तो फिर आइसा बोलता है, डारेक बोलता है, कि आप लोग आके बढ़े तर आपके वासे दो रास्ते हैं, एक मेरे पास आने क और दूसरा मेरे सागेंज जानेगा, और फिर मैं इसके लिए क्या कर सकता हूँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ, और चैलेंज करके बोलता है, कि आप पूरे 712 में से चार घर पे उमली लखके दिखा दो, मैं उसको 24 घंटे में खाली करके दिखाँगा, मैं ताकत देखना चातों देखो, यह चीज़ बोलता है, बाद में फिर सेकेंड हम लोग फिर जाते हैं, तो हम लोग फिर और भाई की रीटाइप बोलता है, कि बाई सकता हूँ, जो लीगल पेपर दिखा, हम लोग यह तरीके जाना चाहते है, लीगल है तो बताने तो कुछ भी नहीं, तो वटाव पेपर इबर सब साइड में रोगो, वन टू का फोर कर दो को ले, हम लोग घर के लिए हम लोग कर रहे है कि वन टू का फोर करने के लिए कि 2020 चाल लुए कि आईपेल चल रहा है, आपकी जानकारी के अनुसार यह बिल्डर ना हो के गुंड़ाई है, शीदी बात है यह बाद यह तो भाई वाला लंडन से पड़के है, तो यहां हम लोग के बास नहीं है, यहां सुरा रहा है हम लोगो, यही चीज़े सुर बास, यही चीज़ की तकली आपने बिल्डर के विरुद, किस-किस विभाग में तकरार दर्च किया इसकी जानकरी दीजे, बाई सी अगर इंशालला हम लोगों, अल्ला ना करें कुछ होता है ना, तो सब उसके बदलों तो ही ध्यान रखें, बजी इतना बोल रहा है, उसके बाद ध्यान रखें, अगर है तो देख ले, तो रहे, एक जाने देख ले तो कौन लेता अब है, अगर मेरी नसीब में लिखा हैं इसके बास तो कुछ भी नहीं है ना, यह बस हमको खाली बास पैसों के लिए दबाना चाहता है, हम लोगों बोलता है, बात में नेक्स डेज, थर्ड डेज, मीटिंग करता है सुसाइडी की, अब बोलता है, चलो बोले इसा करो, मैं तुम लोगो 5 लाग 11,000 देता हूं, एक पूरा तूट जाएंगा, पूरा प्लॉड बन जाएंगा, तो तुमको बाखी का पेमेंट करते हूं, जब से पहले फोड़ा आप यह जान करी दीजिए, कि यहां पे जो बिल्डर द्वारा जो एग्रिमेंट किया जा रहा है, वो रजिस्टर आए, एग्रिमेंट है या अ तो मालूम पढ़े हैं सीधा, पहली बाद तो टेंडर एक भड़ना पड़ता है, एक इतनी बाहतर अजार क्रोड की प्रॉपर्टी है, उसके लिए एक ही बंदा खाली है, उससे बड़े कुछ है ही नहीं गया, बचे नहीं बिल्डर गया, वो एक ही बंदा भड़ता है, ट इतना चाहता हूं, सरकार से उध्योठाकरे साब से यही बिंती करता हूं, गरीब गरीब लोग है, यहां साथ सो बार लोग इस पर ले नियाय करो, बज इसकी आगे पर आप यह में दे रहा हूं,